नफसारी में 4 घंटे में 13 बारिश के बाद 12 के हालाद बन गए है निचले इलाकों में घरों में 5 फीट तक पानी भरा हुआ है सड़के लबालब होने से जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है स्कूल, मंदिर, घर हर जगे पानी ही पानी है अब जो आपको तस्वीरे दिखाने जा रही है वो बेहत डराने वाली है नफसारी के वेरहाउस में रखे गैस सिलेंडर बाड में बह गए इन सिलेंडर्स की संख्या 1, 2 या 10, 20 नहीं थी कई दरजन सिलेंडर बहते दिखाई दिये पहले ये सेलेंडर वेरहाउस के कैंपस में ही तैरते दिखें लेकिन जैसे ही बाड का पानी और बड़ा ये सेलेंडर वेरहाउस की बाउंडरी पार कर रिहाईशी इलाकों की और बहने लगे बाड से हालात इतने खराब हो गए कि लोग घर बाड छोड़ कर सुरक्षित स्थानों की और भागने लगे देखे किस तरह से लोगों के घरों में पानी भरा हुआ है और ये लोग मायूस होकर कुद्रत के इस कहर को कोस रहे हैं और इस वक्त एक बड़ी खबर माराश्ट के ये वतमाल से 45 लोगों का रेस्क्यू के जाने की खबर आ रही है वायू सेना के हेलिकॉप्टर से ही रेस्क्यू अपरेशन होगा और पांच अलग अलग जबों पर NDRS की टीम तैनात की गई है गर की दीवार गिरने से दो लोगों की जान जाने की ओए खबर ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं अब जहां पर रेस्क्यू उपरेशन को आगे बढ़ाने की तयारी है ये वतमाल में आई बार की इन तस्वीरों को देखकर हर कोई सेहर जा रहा है सालात इतने खराब हैं कि राहत और बचाव के लिए SDRF को मोर्चे पर उतरना पड़ा सेना की भी मदद ली जा रही है देखें कि सरसी सडकों का नामों निशान मिठ चुका है और उन पर पानी का बहाब इतना तेज है कि बिना किसी साहारे के घर से बाहर भी नहीं निकला जा सकता लोग रसी के साहारे घर में फसे लोगों का रेस्क्यों कर रहे हैं भारी बारिश के बाद यवातमाल में सडकों पर नदी बहने लगा कारे पानी में तैरती दिखी, घरों में पाँच फीट तक पानी भर गया, बेडरूम से लेकर किचन तक पानी पानी है हमारे घर के अंदर हमारे गाजी, दुलई, कबोर्स, सोफासे, फ्रीज, ये सब पानी के अंदर दूख गया है एक घर की दिवार गिरने से दो लोगों की मौत हो गया है और अब डरे सहमें लोग भारी बारिश के बीच घर से बाहर निकल कर बैठे हैं इस डियारेफ की टीमें पांच अलग अलग सानों पर बचाव अभ्यान में जुटी है